असलाम लेकुम जी दोस्ते मेरा नाम ताब शॉर आप देख रहें मेरी ये वीडियो अंदेशी क्रिप्टो गुरू और आज एक बड़ा ही खुशी का दिन है मेरे लिए तो अट लिस्ट और जिन लोगों ने मेरी वीडियो देखके कुछ चोटी मुटी इंवेस्मेंट की व करने अप्ट गरुणा करेंज कि अपनी मरजी से समझ के खुच से करना है मेरा मकसर इस चैनल और चैनल के इस की विजिन है कि हम disp music अप कर रहे हैं क्रिप्टो के इंवेस्मेंट कैसे करने करने क्यूंकि ट्िक्ना जी बस दो-tीन दिन ऐए एक मीने या एक साल के लिए नहीं है, that is the future, और बहुत सारे coins आते रहेंगे, बहुत सारी investment opportunities आती रहेंगी, और मैं इस चैनल पे आपनों को educate करने की कोशिश करता रहूंगा, अपनी समझ के मताबिक, ये मेरा सिर्फ मेरी अपनी राय है, इसको please, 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 आप लोग financial advice ना ले, और जो भी investment करते हैं, अपनी म ये है, कारडानों की, मैंने बताया, बताने की कोशिश किया, असान अलफाज में, कोई technicalities में नहीं पढ़ता, मैं बड़े ही असान अलफाज में बताने की कोशिश करता हूं, कि आप लोग किस तरह से इन चीज़ों को समझ सकते हैं, और इन चीज़ों को ले के चल सकते हैं, लेकिन मकसद ये है कि आप लोगों को बताया जाए कि अगर कारडानों में मैं खुछ से इंवेस्मेंट कर रहा हूं तो उसके पीछे मेरी अपनी क्या ड्राइविंग फोर्स है तो वो मैंने इस वीडियो में आप लोगों को एक्स्प्लेइन करने की कोशिश की है उसके लावा मैंने इधर कारडानों की प्रेडिक्शन प्राइसे भी बताई थी बाई और सेल कब करना है और उसके लावा आप कारडानों से रेलेटेड वीडियो देखें कितनी इजाद है मेरे पास मैंने यह भी पोस्ट की थी मैंने बहुत रसा पहले तक्रीबन कोई तीन हफ़ते पहले की वीडियो पोस्ट की थी और यह वो टाइम था जब मैंने कारडानों के अंदर इस इन्वेस्टमेंट करनी चुरू की थी तो उसके अगले ही दिन मैंने यह वीडियो पोस्ट की थी कि देर ना कर देना कारडानों के बारे में अच्छा जी आपको मैं अब बड़ा ही क्विक्ली ले के चलता हूं कि कारडानों में अच्छली हो क्या रहा है तो हम जाते हैं जी कौाइन गेको डाट कॉम और अच्छी खबर यह है और यह बहुत बड़ी मेरे लिए भी बहुत बड़ा सर्प्राइज है कि कारडानों जो उनसा है मार्किट कैप वाइस तीसरे नंबर पर आ चुका है अच्छा यार यह मने एक निया सेटप बनाया है इसका यह जो आपको सा सारे लोग जो उनसा है वो मुबाइल के उपर बैठ कर देखते हैं तो उनके लिए यह फिगर्स को देखना बड़ा सान है लेकिन जी कारडानों को देखें तो यह मार्किट कैप वाइस तीसरे नंबर पर कॉइन आ चुका है जो कि एक बड़ी ही अन्हूनी सी बात है क्यों क्यों हुआ है बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं अभी हम इसको होल्ड करें या बेज दें अच्छा उसका मैं जवाब अभी देता हूं इस वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि वीडियो बड़ी यूसफुल होने वाली है आप लोगों के लिए लेकिन आप यह देखें क दूजए सारी चीज़ें करने की कोशिश की हैं अपनी वीडियो के अंदर के क्यों इसका ब्राइट फूचर लग रहा है क्यों इसका अर्वेस्टर के अंडर आ रहा है और वसारी बातिं आपको वसाथ चोती नज़ाहां कहां से इस और इनकम तो थी Ethereum मैं यह नहीं कहा रहा है कि Ethereum खत्म होने वाला एथिरियम टूपॉइंट हो आ रहा है जिसने एथिरियम होड़ किये वे उसको कुछ और से बाद उसका फाइदा जरूर होगा ऐसी बात नहीं मैं कह रहा दूसरी बार मैंने आपको यह कहनी थी थोड़ा सा इसका अपने अपने कैमरे का प्लोगों को क्रिप्टों की मार्किट बड़ी तरह नीचे जा लगे ती तो उस वक्त मैंने ये वीडियो पोस्ट की थी तकरीमां 30 मिनट की वीडियो है लेकिन इसको प्लीज जाकर देखें आपको पता लगेगा कि क्रिप्टो की मार्किट बेसिकली कैसे रन करती है इसके इंदर क्या होता है क्रिप्टो की मार्किट शॉर्ट टैम गेन के लिए नह नहीं ले सकता यह आपने खुद से लेना है और मैंने अपनी इस वीडियो में बताया था कि आपकी किसी भी कॉइन के अंदर इंवेस्मेंट करने के लिए को इसके पिछे स्ट्राटेजी होनी चाहिए अब जैसे मैंने का डानो होल्ड किया वाया अगर तो मैंने मेरे मेरे म मैंने इसको कैसे ले के चलना है टीक है मैं अपना आपको पता सकता हूं लेकिन आपने अपनी मर्जी खुज से अगर आपको लगता है कि यहार मैंने 8 equipo का उठाया था इस वक्त 1.3 का हुआ है मेरे ख्याल से इस वक्त 1.3 का हुआ है और अगर हम जाकर देखें तो मैक्स यह गया है जनाब 1.48 के उपर भी गया है आप यह देखें यह आज ही मैं आवरली चार्ट के अंदर हूं और यह आज कितने बजे तिक ग्यारा बजे के करीब 1.5 पे गया था अच्छा अब अगर आप यह देखें मैंने अगर इसके अंदर स्विंग ट्रेड करनी हो या डे ट्रेड करनी हो तो मैं आपको आइडिया दे देता हूं बाकी करना आपने अपनी मरजी से है मैं क्रिप्टो के अंदर शॉर्ट टर्म मोटेव और शॉर्ट स्ट्राटीजी के साथ एंटर नहीं हुआ मैं क्रिप्टो के अंदर इस तरह हूं कि आप यह देखें ना इथीरियम इथीरियम को देखें कि एथीरियम आज से हम पीछे चले जाते हैं यहां पर इथीरियम पांसो दोजार बीस में 575 डॉलर का था ठीक है और इतना गिरने क है मैं इस तरह की गेम देख रहा हूं देखें आप फाइदा उठा लेंगे आपने सो क्राउंड के आपने कार्डानों लिए में और वह अब लट से 140 डॉलर के हो गए हैं अगर आपका वे यह विजन है और अगर आपने इस तरह से ट्रेडिंग करनी है तो आप उसको प्ली है यानिकर जब कर्डानों का इस तरह की लिवा से सब्क्रण दरशीर करना चाहें तो चैन्म कYUşके निए के पास तो जीएँ ए हुआ जिसलान चब डर वाल्य जा इस वाले सेशन के इंदर 500 डॉलरर हो जाँआगा काडानो 50 डालर पर चला जाए गा अब बात यह एक उसकी प्राइस में आपको पता दिया क्या है चिज्य को पाथ थी दो बड़ा अच्छा प्राफिट हो रहा है अगर अपना सारा काडानो बेज लूं तो मुझे बड़ा ही अच्छा प्राफिट हो रहा है एक यह स्ट्रैट करें और फिर नेक्स डिप का वेड करें और उदर दुबारा से बाय करें अगर आपने इस तरह की ट्रेडिंग करनी है मैं उसको गलत नहीं कहा रहा हूं कि उसको मैं सपोर्ट या उसके गेंस जा रहा हूं लेकिन मैं इसरब यह कह रहा हूं कि मेरा यह स्टाइल नहीं है मैंन देखे ना मैंने यहां से बाइग किया था ल unanimous मैंने जिरो पॉइंट three से जहां से केंसे बाइग करना चुरू कियाwarm तो बहुत से अने deep ऑई है तो यहां पर सेल करता और यहां पर दुबराब करता और यहां पर दुबारा सेल करता यहां पर इस वाली डिप में मैं दुबारा बाय करता तो अच्छे खासे मैं पैसे बना सकता था लेकिंश की दो-तिन वज़े हैं एक तो वज़े हैं कि मेरे पास इतना टाइम नहीं है ना ही मेरा यह विजिन है का डानो से रिलेटेड अ अच्छा अब चलते हैं बड़ा ही की कोस्टिन के उपर जो लोग मुझे पूछ रहे हैं कि ताभी हम काडानों बेज दें या नहीं अगें मैंने आपको आंसर कर दिया कि आप अपने काडानों को होल्ड करना चाहते हैं तो होल्ड करें मैं किस तना की ग्रोथ है कितना टाइम लगता है इसका मैं अभी कुछ नहीं कह सकता है मैंने अपनी वीडियो में इस वाली में बताया है कि काडानों की प्राइस दो धाई डॉलर को भी मार्च में टच कर सकती है तो जो शौट टम के लिए एंटर होए में मेरी उनसे रिक्वेस्ट यह है को थोड करना है मैंने इसको लेके चलना है अच्छा यह तो हो गई काडानों के उपर बात दूसरा मुझे लोग पूछने था भी हम काडानों खरीद ले इस वकत टाइम है इसको खरीदने का या इस वकत डिप आजेगी इसके अंदर मैं सरफ यह पताना चाहता हूं कि काडानों का मैं यह चार्ट देखूं तो काडानों इस वक बड़ी नॉर्मल सी आरे सही के अंदर है ना बहुत जादा ओवर नहीं सौरी हम इदर और के अंदर जा रहे हैं और के अंदर जले जाते हैं तो काडानों सा है बड़ा ओल टाइम हाई टाच किया मैंने पिछली वीडियो में है कि का जब भी कोई शेर अपने आप अपना अल टाइम हाई टाच करता है तो उसके बाद मारता है यह बड़ा नॉर्मल सा फिनामना है किसी भी ट्रेडिंग मार्केट का अब आप यह देखे जब इसने अल टाइम हाई टाच किया नीचे वाली वह परपल लाइन देखें क हैं डाउनलोड या यह ट्रेडिंग व्यू.com के उपर जागे आप सर्च करने एड़ा एड़ी ए यूएसडी आपको मिल जाएगा एड़ा यूएसडी बाइनांस का उठाले बेशक ठीक है आपको आइडिया हो जाएगा कि यार अच्छा यह आरस है इसकी उपर गई वी है यह पिर वही टेक्निक अलिटिस ना मैं मैं सिक मैं भी गुरूर्स में ना मैं ना ही मुझे आती है भी बहुत जादा मैं खुद अभी स्टूडन्ट होस्चीज का लेकिन मैं इतना जाता हूं कि कोई बी चीज अगर अप ट्रेंड में है और वह और वह बहुत हुई है और की और टाइम हाई को भी टाच का रही है तो बहुत सारे चांसे आएगी आपको नजर आ रहा है कि डिप आ रही है मैं पिछले 30 मिनिट के वाले चार्ट में चला जाता हूं तो चार्ट पिछले 30 मिनिट वाले चार्ट में भी जब इसने 1.5 को टाच किया है तो उसके बाद की नीचे जा रही देखें जब जिस जगह पे 1.5 को टाच का रहा था तो आरेसाई जो उनसी है यह आरेसाई यह 14 डेस के उपर मैं देख रहा हूं यह और बॉट हुई भी थी उसको ठीक है जी इस फक्त यह तक्रीबन 50 40 के ग्रीब ग्रीब है इस फक्त इसमें अगर आपने एंटर होना है अगर आप यह राइट टाइम है एंटर होने का नहीं का डानों के अंदर तो भाई मेरे ख्याल से तो जो मेरा अनैलिस कहता है कि यह 1. 1.3, 1.4, 1.5 भी बड़ी अच्छी प्राइस है एंटर होने के लिए बिकॉर्स मैं जो वेट कर रहा हूं इसका वेट कर रहा हूं कि यह एट लीस्ट जाए 2.5 डॉलर और 2.53 डॉलर को मार्च के अंदर टाच करें उसकी वज़ा क्या है वो जा कर आप मेरी ये वीडियो देख ले उसके अंदर मैंने एक्स्प्लेइन की है ले यार ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी मैंने सोचा नहीं था कितनी लंबी करूंगा काड़ानों के मैं अगली वीडियो के अंदर आप लोगों के कुमेंट्स पढ़ने वालों वो भी मैं अपलोड करता हूँ अपना बहुत जाता ख्याल रखें खुछरे मेरे लिए दुआ कर दें अल्हाफिस